हफ्ते के पहले ही कारोबारी दिन शेयर बाजार गिरकर बंद हुआ। Sensex 210 अंकों की कमजोरी के साथ चौंतीस हजार नौ सौ इकसठ के स्तर पर बंद हुआ। वहीं Nifty इकहत्तर अंक फिसलकर दस हजार तीन सौ बारह के स्तर पर बंद हुआ। बाजार पर ज्यादा डिटेल बताने के लिए देवांशी आशर हमारे साथ जुड़ी हैं। देवांशी, बताइए आज पूरे दिन मार्केट में क्या एक्शन रहा है?
हफ्ते के पहले दिन लाल निशान में बाजार स्लिप होते हुए दिखे और क्लोजिंग भी लाल निशान के साथ ही होती हुई दिखी। हालांकि हमने देखा कि सेकेंड हाफ में बैंकिंग स्टॉक्स या निफ्टी बैंक में हल्की सी रिकवरी जरूर देखने मिली थी निचले लेवल से, लेकिन इसके बावजूद हमने देखा लाल निशान में Nifty, Nifty bank, mid cap index सारे ही बंद होते हुए दिखे। सबसे पहले अगर लूजर्स की सूची पर नजर करें तो आज निफ्टी में Coal India, Axis bank, Tech Mahindra, Hindalco जैसे कुछ स्टॉक्स थे जहां पे सबसे ज्यादा गिरावट देखने मिली है। जैसे कि मेटल्स है, यहाँ पे सबसे ज्यादा गिरावट देखने मिली थी। एक्सिस बैंक में हमने देखा था कि जो रेटिंग आती हुई दिखी एस एंड पी की, इसके चलते भी गिरावट देखने मिली थी। कोल इंडिया नतीजों के चलते भी गिरावट देखने मिली। आईटी स्टॉक्स आज काफी दबाव के साथ ट्रेड करते हुए दिखे। तो ये सारे स्टॉक्स थे जो कि टॉप लूजर्स की सूची में शामिल हुए। दूसरी तरफ आप गेनर्स की सूची देखिए, काफी ज्यादा छोटी लिस्ट बनती हुई दिखी आज निफ्टी पर। HDFC bank, Britannia, Cipla, Kotak Mahindra bank, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जहां पे आज खरीदारी आती हुई दिखी, लेकिन एचडीएफसी और कोटक इसके चलते हमने देखा सेकेंड हाफ में अच्छी रिकवरी निफ्टी बैंक में आती हुई दिखी। आज सारे के सारे बैंकिंग स्टॉक्स लाल निशान में स्लिप होते हुए दिखे। आरबीएल बैंक करीब पांच परसेंट तक की गिरावट हमने देखी। एक्सिस बैंक में काफी गिरावट थी। Bank of Baroda, UCO bank, Federal bank, ये सारे स्टॉक्स ऐसे थे जहां पे हमने काफी अच्छी गिरावट आती हुई दिखी। इसके अलावा आज रियल्टी स्टॉक्स पर आप देखिए लगातार दबाव बनता हुआ दिख रहा है, लेकिन आज इंडेक्स तीन परसेंट से ज्यादा फिसलता हुआ दिखा। Brigade enterprise, Prestige, Oberoi realty, Sobha, ये सारे स्टॉक्स थे जहां पे तीन परसेंट से ज्यादा की गिरावट आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने मिली। वॉल्यूम्स के साथ आज गिरावट आती हुई दिखी थी कुछ स्टॉक्स में। एफएमसीजी दूसरी तरफ ये ऐसे स्टॉक्स थे जहां पे आज सहारा मिलता हुआ दिखा। हरे निशान में यही इंडेक्स ट्रेड करता हुआ दिखा था आज के दिन में। और आप देखिए ब्रिटानिया, आईटीसी, एचयूएल, डाबर, ये सारे स्टॉक्स में आज अच्छी तेजी आती हुई दिखी। दो कारण थे, एक तो आईटीसी के अच्छे नंबर्स और साथ ही माफ कीजिए जो डिविडेंड थी आ, वो अच्छा आता हुआ दिखा, और इसके अलावा जो ग्रामीण क्षेत्र है वहां पे थोड़ी सी रिकवरी देखने मिली और इसी के चलते आज एफएमसीजी स्टॉक्स में अच्छी खरीदारी देखने मिली। पेपर स्टॉक्स आज काफी एक्शन में रहे। जो आंध्र पेपर था वहां पे हमने काफी अच्छी तेजी आती हुई दिखी। वेस्ट कोस्ट पेपर में चौदह परसेंट से ज्यादा के गेन्स, नतीजों का भी रिएक्शन था। जेके पेपर, स्टार पेपर, ये सब आंध्रा पेपर की वजह से आज रिएक्ट करते हुए दिखे। साथ ही आज नतीजों के लिहाज से अवंती फीड्स ने करीब सात परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखाई। हुडको में अच्छे गेन्स आते हुए दिखे बीस परसेंट के अपर सर्किट पे। साथ ही भारत फौज और सन टीवी जो कमजोर नतीजे थे इसी के चलते हमने देखा लाल निशान में आज ट्रेड करते हुए दिखे। और आखिर में आप देखिए पिरामल एंटरप्राइज, जो कि हमने आपको कहा था कि कार्यालय के साथ कंपनी ने डील की है, इसके चलते आज पिरामल एंटरप्राइज में भी दो परसेंट से ज्यादा की तेजी आती हुई दिखी। तो चुनिंदा स्टॉक्स थे जो कि हरे निशान में ट्रेड करते हुए दिखे, लेकिन ओवरऑल अगर बाजार या ब्रॉडर इंडाइसिस की बात करें तो आज कमजोर ही बाजार ट्रेड करते हुए दिखे।
बहुत शुक्रिया देवांशी आपका इस पूरे अपडेट के लिए।